MBA एक ऐसा कोर्स जिसके बारे बहुत सरे स्टुडेंट जानना चाहते हैं लेकिन उनको पूरी जनकारी नहीं मील पाती लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको MBA के बार में पूरी A to Z जनकारी देने वालो हो तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दू कि इस वीडियो में हम लोग क्या क्या जानेंगे सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि MBA क्या होता है MBA कौन सी पढ़ाई होती है MBA कौन कर सकता है उसके लब हम लोग जानेंगे कि MBA करने के लिए क्या योगिता चाहिए MBA कोर्स कितने साल का होता है MBA कितनी प्रकार का होता है MBA में admission किस तरीके से होगा MBA करने के लिए आपको कितना पैसा लए गए इनिकी फिस कितनी होगी MBA कोर्स की उसके बाद हम लोग जानेंगे कि MBA अगर आप कर लेते तो आपको जॉब कैसी मिलेगी आपको कितनी salary मिलेगी और MBA करने के क्या फायदे हैं इसके लावा और भी कुछ important points है जो कि आज की वीडियो में लोग discuss करेंगे तो दोस्तो अगर आप MBA के बादे हम जानना चाहते तो ये वीडियो के लिए बहुत useful है और मुझे पूरी उमीद है कि अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो दोस्तो आपके सारे डाउट्स दूर हो जाएंगे कोई और वीडियो आपको देखना नहीं पड़ेगा मेरा नाम है आयूस और आप देख रहे हैं आयूस इरिन यूटूब चैनल तो चले दोस्तों बिना टामवेस्ट की वीडियो को श्रूर करते हैं अगर आप चैनल पर पहली बार है तो वीडियो को like कर दीजे चैनल को जरूर से subscribe कर दीजे तो चले अब हम अपना वीडियो स्रूर करते हैं सबसे पहले हम लोग जानते है कि MBA क्या होता है तो देखोगेज आज के टाइम में MBA एक बहुत ही ज़्यादा demanding course है MBA का जो full form होता है Master of Business Administration MBA का जो course होता है ये एक PG course होता है कहने का मतलब है कि post graduation course होता है और इस course की जो ओधी होती है दो साल होती है अगर आप अच्छी तरीके से MBA का course कर लेते हैं आप foreign company में भी job कर सकते हैं आपको salary भी बहुत अच्छी मिलेगी ये सारी detail आपको इस वीडियो में आगे मैंने बता है तो इसलिए इस वीडियो को पूरा अंतक जरूर देखिए तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं कि MBA का course कौन कर सकता है दोस्तो अगर हम लोग MBA course के लिए eligibility criteria की बात करें तो जैसे मैंने आपको बताई कि एक PG course है तो जाहिर सी बात है कि इसके लिए आपकी graduation complete होनी चाहिए अब बारी आती कि graduation कौन से इस ट्रिम में complete होनी चाहिए तो देखो उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा full-time MBA, distance MBA, one year full-time MBA, one year part-time MBA, online MBA and MBA integrated course तो आये अब हम इन सब के बारे में जान लेते हैं कि इन course में क्या क्या difference होता है और किसके लिए कौन सा course है तो अगर हम लोग बात कर लेते हैं full-time MBA की तो दोस्तो full-time MBA दो आज का degree course है जैसे कि मैंने बताया और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इस course को करने के लिए आपकी graduation complete होनी चाहिए और ये full-time MBA है तो दोस्तो इसमें आपको daily college जाना पड़ेगा अब जो दूसरा type होता है distance MBA दोस्तो इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ये distance है इसमें आपको daily class करने की जरूरत नहीं है ये भी आपका दो साल का course होता है और इसे आप अपने घर बैठे भी कर सकते हैं अब बार्याते one year full-time MBA तो दोस्तो ये course एक साल का होता है और इस course को करने के लिए जरूरी है कि आपके पास कुछ work experience होना चाहिए तभी आप इस course को कर पाएंगे अब जो next आता है executive MBA one year part-time MBA दोस्तो इस course की जो ओधी होती है ये 12 से 15 महीने होता है थोड़ा बहुत vary कर सकते है depend करते हैं कि आप कहां से कर रहे हैं ये ऐसे लोगों को ध्यान में रखकर बनाएगे जो कि business में interested हो जो कि MBA की पढ़ाई करना चाहते हो जिनके पास कुछ work experience हो और इसमें एक और खास बाती है कि जो timing होती है class की holidays पर होती है फिर weekend पर होती है जिस अगलग website इस course को कराती है इस course की जो duration होता है एक साल से लेके चार साल तक हो सकते depend करते है कि आप कौन सी website से कर रहे हैं और इसकी जो पढ़ाई होती है पूरी पढ़ाई आप इसको घर बैठके कर सकते हैं जैसे कि online है तो आप इस चीज़ को समझे सकते हो next जो है MBA integrated course है दोस यह अब हम लोग जानते हैं कि MBA के course में admission कैसे होगा तो दोस्तों MBA के course में admission के कई सारे चरण होते हैं सबसे पिले तो आपको entrance exam देना पड़ेगा उसके लावा दोस्तों आपकी written ability test होगी जिससे WAT कहते हैं उसके बाद दोस्तों आपका group discussion होगा उसके बाद आपका personal interview होगा ए group discussion नहीं होता है तो यह थोड़ा बहुत change हो सकता है college के उपर institute के उपर क्योंकि बहुत सारे private college भी होते private institute भी होते हैं तो उनका जो नियम है rules जो है थोड़े से अलग होते हैं अगर हम लोग entrance exam की बात कर ले तो दोस्तों बहुत सारे entrance exam होते हैं चोंकि CAT, MAT, GMAT, JET, IFT इस तर से ज्यादे important है एक है CAT का और एक होते GMAT का CAT और GMAT ज्यादे important इसलिए है क्योंकि इसमें अगर आपकी ranking अच्छी आती है तो दोस्तों अच्छे-च्छे college में आपका admission हो जागा बहुत सारे अच्छे-च्छे college ऐसे हैं जो कि इन्हीं के through इन्हीं की ranking के basis पर आपको admission दे देत है या फिर आप जानना चाहते कि बिना entrance exam के MBA में admission कैसे ले या फिर आप जानना चाहते कि MBA में क्या-क्या subject होते है क्या-क्या syllabus होते है अगर आप यह सभी कुछ जानना चाहते तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है Google पर जाके simply search किजे MBA क्या होता है नीचे scroll down करेंगे तो आपको यह वाला जो article दिख रहे है आप heading अच्छे से देख लीजे यह URL देख लीजे how to become in India यह photo देख लीजे इसी पर आपको क्लिक यह article हमने ही लीख है इसमें आपको पूरी detail समझ में आ जाएगी मैं वीडियो में बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो लोग फिस की बात करें तो इसकी फिस काफी ज़्यादा वैरे करती है डिपेंड करता है कि अब किस institute से MBA का कोर्स करो हो MBA की जो फिस होती है 2 लग से लेके 20 लग रूपे तक हो सकती है अगर आप IIM एहमदाबाद से MBA का कोर्स करें तो दोस्तों इसके फिस काफी ज़्यादा है इनफेक्ट सबसे ज़्यादा है इसके फिस करेव 18 से 20 लग रूपे आपकी हो जाती है लेकिन अगर हम लोग वहीं प future में और ज़्यादा हो सकते हैं तो आई अब हम लोग जान लेते कि अगर आप MBA का कोर्स कर लेते तो इसके तो इसके बाद आई पस तीन अप्सिन है आप आगे जाके और पढ़ाई कर सकते हैं आप job कर सकते हैं या फिर आप खुद का business कर सकते हैं तो चले अब हम लोग जानते हैं कि अगर आप job करते हैं तो MBA के बाद आपको कितनी salary मिलेगी तो देखोगे आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि आपको MBA के बाद कितनी salary मिलेगी ये काफी हद तक depend करता है कि आपने कहां से MBA का course किया है और उससे भी जादा important चीज़ ये है कि आपको कितना knowledge है आपको कितनी समझ है आपको कितना experience है इन सभी पे आपकी salary depend करेगी लेकिन फिर वे अगर हम लोग एक average salary की बाद तर ले सकती है सब कुछ depend करते है आपकी experience के उपर आपकी अच्छी तरीके से काम को करते हैं और आपकी इस company में job कर रही है इन सभी चीज़ों पर आपकी salary depend करती है अब हम लोग जान लेते हैं कि MBA करने का क्या फायदा है तो दिखोगे इस MBA आज के टाइम में बहुत ज़्यादा demanding course है अगर आप MBA का course सही तरीके से कर लेते हो तो दोस्तो आपकी समझों की life पूरी तरीक यानि कि बहुत बड़ी बड़ी company में job करने का मौका मिलेगा जिसमें आपको बहुत अच्छी salary मिलेगी company के तरफ से बहुत सारी सुईधाय आपको मिलेगी आपका एक status अच्छा हो जाएगा इसके लाव दोस्तों आप MBA का course करते तो आपमें skills बहुत सारी improve हो जाएगी जैस आपको इसका फायदा मिलेगा इसके लाव दोस्तों और भी बहुत सारी इसके फायते हैं और बहुत सारे इसमें आपके पास career option अगर आप जानना चाहते कि MBA के best private college कौन से हैं अगर आप जानना चाहते कि MBA के best government college कौन से हैं तो मैंने अपने article में पूरी लंबी list लिखी है 15- 25-20 college के list अब को बता ही है government college में private college में और पूरा admission process बता है बीना entrance exam के आप कैसे admission ले सकतो वो सब कुछ बता है क्या syllabus होता है क्या पढ़ना होता है यह सब कुछ बता है सब कुछ detail में लिख है मैंने अपनी website पे एक बार तोस्ता particle को जरूर पढ़ेगा अगर आप MBA करना चाह आपको सब कुछ अच्छी तरीके से समझ में आजए देखो कुछ चीज होती है ना कि अप सुनोगे तो नहीं समझ में आगा कुछ चीज होती है कि अगर आप पढ़ोगे तब अब जाधत अच्छी तरीके से समझ पाऊगे इसलिए मैं चाहता हूं कि एक बार आप Google पे जा फोटो देखे पहचान जेंगे उसी एकॉर्डिंग आप उसको क्लिक कीजिएगा तो आई होब दोस्तों एंब एसी रिलेटेड जितनी भी जरूरी बात थी मैंने आपको इस वीडियो में बता दी फिर भी अगर आपके मन में खुछ डाउट है तो एक बार आर्टिकल पढ़